नमस्कार, BOLTA BIHAR NEWS MEDIA में आपका स्वागत है। कलश स्थापन के साथ नवरात्रि आरंभ। नावकोठी प्रखण्ड क्षेत्र अन्तर्गत सोमवार को कलश स्थापन के साथ नवरात्रि आरंभ। आश्विन शुक्ल प्रतिपदा तिथि सोमवार 26 सितंबर को 6:11 से 7:51 तक है। ऐसे दिन भर कलश स्थापन किया जा सकता है। शुभ मुहूर्त में मां की पूजा अर्चना करने से मनोवांछित फल की प्राप्ति होती है। इस बार नवरात्रि के पहले दिन सोमवार को आखिरी दिन बुधवार रहेगा। इस कारण देवी का आगमन हाथी पर होगा और गमन भी हाथी पर ही होगा। धार्मिक मान्यता के अनुसार नवरात्रि में जब मां दुर्गा हाथी पर सवार होकर आती है तो यह बेहद शुभ माना जाता है। हाथी पर सवार होकर मां दुर्गा अपने साथ ढेर सारी खुशियां और सुख समृद्धि लेकर आती है। मां का वाहन हाथी ज्ञान और समृद्धि का प्रतीक है। इससे देश में आर्थिक समृद्धि आएगी, साथ ही ज्ञान की वृद्धि भी होगी। वहीं बुधवार और शुक्रवार को नवरात्रि समाप्त होती है तो मां की वापसी हाथी पर होती है, जो अधिक बरसात की ओर संकेत करता है। नवरात्र के नौ दिनों में नौ देवियों की आराधना की जाती है। प्रथम शैलपुत्री, द्वितीय ब्रह्मचारिणी, तृतीय चंद्रघंटे कुष्मांडिते, चतुर्थम पंचम स्कंदमाते, षष्ठम कात्यायनीति च, सप्तम कालरात्रि महागौरीति च, षष्ठम नवम सिद्धिदात्री च नवदुर्गा प्रति प्रकीर्तिता। नावकोठी से नवीन कुमार मिश्रा की रिपोर्ट।